हेलो दोस्तों नमस्कार, आपके लिए लेकर आ गया हूँ Tata punch I C N G का एक वाकई राउंड review. और आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा क्या क्या खूबियां हैं Tata punch C N G के बारे में। और सात लाख दस हज़ार से स्टार्ट इसकी एक शोरूम प्राइस हो जाती है भाई साहब, आठ सवा आठ लाख में आपको on road I C N G Tata Punch मिल जाती है। आज हम बात करेंगे इसके बारे में कि इसमें क्यों इसमें सबसे बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है, क्योंकि दोनों सिलेंडर्स नीचे देकर रखे हुए हैं, पूरा पूरा आपको भरपूर जो है आपको बूट स्पेस में मिल जाएगा। सी एन जी गाड़ी की कमी नहीं खलने वाली है। हम और बात करें आई सी एन जी की बैजिंग इसमें टाटा पंच में मिल जाती है और सारे सेगमेंट में सबसे बेहतरीन क्यों, क्योंकि इसकी हाइट सबसे बेहतरीन है। देखिए सी एन जी इस तरह से इसमें फिट किया गया है ताकि बूट स्पेस के आपके अंदर कोई भी कोई कमी नहीं होने पाए। डैशबोर्ड काफ़ी प्रीमियम दिया गया है, इसमें पाँच इंच का आपको जो हरमन का म्यूजिक सिस्टम डिस्प्ले मिल जाता है और आपको स्टार्ट का बटन भी मिल जाता है। और सारी गाड़ियों में टाटा ने सी एन जी निकाल दिया, लेकिन पंच का एक अलग ही रुतबा है, एक अलग रोब है, क्योंकि ये भाई साहब सबसे ऊंची गाड़ी है, एक एक्स यू वी टाइप में आ जाती है। आपको सारे बटन सी एन जी के लोगोस, बैजिंग, एवरीथिंग आपको मिल जाता है। स्टार्ट इंजन का स्टॉप का बटन भी आपको मिल जाता है। दोस्तों सेफ्टी रेटिंग्स की बात करें तो यूरो एनकैप में इसको five star safety ratings adult में मिली और चाइल्ड में सेफ्टी रेटिंग्स की बात करें तो फोर स्टार चाइल्ड में सेफ्टी रेटिंग्स में लेकर आई है। A B D, A B S everything इसमें आपको मिल जाता है। और वही बात करें सी एन जी के माइलेज की तो भाई साहब पच्चीस से कम इसका माइलेज नहीं है। कंपनी सत्ताईस क्लेम करती है लेकिन पच्चीस का आराम से निकाल के देती है। पेट्रोल की बात करें तो वन पॉइंट टू लीटर का इसमें रिवोट्रॉन का पेट्रोल इंजन मिलता है जो कि अठारह का माइलेज आपको निकाल के देता है। हेडलाइट्स की बात करें तो भाई साहब D R Ls, projectors, fog lamp सब कुछ मिल जाता है। फ्रंट में आपको टाटा का लोगो मिल जाता है। वही बात करें डायमंड एलाई व्हील्स आपको मिल जाते हैं, टाटा का लोगो, आई सी एन जी की बैजिंग्स मिल जाती है। बम्पर काफ़ी इसका मजबूत है। ब्लैक पियानो फिनिशिंग में टाटा का लोगो के बगल में इसकी बैजिंग मिल जाती है। इंडिकेटर्स भी साइड I R B M पे मिल जाते हैं। ऊपर से आपको जो है सनरूफ मिल जाता है, शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, दो वाइपर्स, बड़े बड़े विंडशील्ड सबसे बड़ी सेगमेंट में गाड़ियों में है। डी आर एल्स जो कि गाड़ी की खूबसूरती को बहुत चार चांद लगा देता है भाई साहब। और बात करें उसमें जो चार स्पीकर, दो ट्वीटर्स आते हैं, दो एयरबैग्स आते हैं, पैसेंजर और ड्राइवर साइड सेफ्टी में दोनों एयरबैग्स आपको मिल जाते हैं। चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी इसमें मिल जाता है आपको। तीन और चारों जो है आपको सीट बेल्ट मिल जाते हैं भाई साहब। सीट की पोजिशनिंग बहुत ही बेहतरीन इस गाड़ी में, काफ़ी कंफर्ट और बल्कि आपको जो फीलिंग दिलाएगी गाड़ी। और लुक इनहेंस की बात करें भाई साहब तो इतना इन इतनी बेहतरीन लगती है इस बजट में कि आपको कोई भी गाड़ी सी एन जी में इतनी ऊंची आपको दो सौ दस एम एम ग्राउंड क्लियरेंस नहीं देती है। दोस्तों ये कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।